नमस्ते दोस्तों, I hope सबके लाइफ में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के चैप्टर में मज़ा आ रहा है। ठीक है, अब और थोड़ा आगे बढ़ते हैं, है ना। आज हम लोग सीखेंगे कि जो हमारा x है, जैसे मान लो हम sin x कह रहे हैं, ठीक है, तो जो भी x है वो किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, ठीक है, जो आपका एंगल है वो कौन से क्वाड्रेंट में है, ठीक है, पहला या दूसरा तीसरा चौथा किस क्वाड्रेंट में है, और उसके हिसाब से फिर आपका sin x का साइन क्या होगा, मतलब sin x positive होगा नेगेटिव होगा, cos x positive होगा नेगेटिव होगा, ठीक है, हम लोग वो देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फिर से अपना पुराना ये जो हमारा सर्कल है, ठीक है, और ये जो प्रोजेक्शंस हो गया sine x vertical projection, cos x horizontal projection, मतलब इधर से लाइट मारोगे तो जो भी मिलेगा वो sin x, ऊपर से लाइट मारोगे जो भी नीचे मिलेगा cos x। ये हम लोग काफ़ी बार अभी तक देख चुके हैं, तो समझ में आ जाना चाहिए आपको। अब देखो क्वाड्रेंट क्या है कि जैसे हमारा ये जो कोऑर्डिनेट एक्सिस है, है ना, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, तो ये जो पूरा प्लेन है ये चार भागों में डिवाइड कर देता है। तो क्वाड्रेंट बेसिकली वही है कि क्वार्टर है ना, तो 1/4, तो ये सबसे पहला पार्ट हो गया है ना, positive x axis positive y axis, ये पहला पार्ट हो गया, क्वाड्रेंट 1 कहते हैं। फिर ये क्वाड्रेंट 2, ठीक है, ये क्वाड्रेंट 3 और फिर ये क्वाड्रेंट 4, हम लोग इस तरीके से कहते हैं क्वाड्रेंट 1 2 3 4, ठीक है, ये चार भागों में जो है प्लेन को डिवाइड कर देता है कोऑर्डिनेट एक्सिस। अब क्वेश्चन क्या है कि मान लो मेरा ये जो रेडियन है, है ना, ये जो एंगल है x, ये पहला क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि अगर हम लोग इसको बॉल कह रहे हैं अपना, है ना, ये अगर पहला क्वाड्रेंट में है, ठीक है, तो sin x का पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा, cos x positive होगा नेगेटिव होगा। तो देखते हैं, बहुत सिंपल है, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में कब होगा ये बॉल, जब ये x 0 से है ना, तो यहाँ से 0 से स्टार्ट होगा और 0 से लेके ये π/2 के बीच में है, है ना, तो अगर इस जोन में ये, तो फिर ये पहला क्वाड्रेंट हो गया। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि अगर हम लोग sin x का प्रोजेक्शन देखेंगे इस एरिया में, है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक 0 से लेके π/2, तो sin x क्या है, अगर 0 होगा तो 0 है, है ना, और फिर अगर π/2 पर पहुँच गया तो फिर वो 0 से 1 पहुँच जाएगा, है ना, तो ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा। तो अगर हमारा ये जो बॉल है ये पहला क्वाड्रेंट में है, मतलब x 0 से लेके π/2 के बीच में है, है ना, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि x lying between 0 to π/2, पहला क्वाड्रेंट। तो आपका sin x क्या होगा, ग्रेटर देन 0, है ना, क्योंकि 0 से 1 के बीच में होगा, ठीक है, तो sin x greater than 0 हो गया ये क्वाड्रेंट में। अब सिमिलरली cos x क्या होगा, तो हम लोग अगर ऊपर से प्रोजेक्शन देखते हैं तो मान लो बॉल अगर यहाँ पर है तो 1 पे होगा, है ना, cos 0 1, और फिर अगर बॉल यहाँ से जाते जाते यहाँ पे पहुँच जाता है तो वो 0 पे पहुँच जाएगा, तो 1 से 0 जाएगा, लेकिन पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। तो अगर बॉल इस क्वाड्रेंट में है तो फिर sin x भी आपका पॉजिटिव हो गया 0 से 1 के बीच में, और cos x भी आपका पॉजिटिव हो गया, है ना, 1 और ये 0 के बीच में।
तो साइन एक्स भी ग्रेटर देन 0, कॉस एक्स भी ग्रेटर देन 0। अगेन ये सब कुछ भी रटने का ज़रूरत नहीं है, बस इसको देखिए, आंख एक बार बंद करिए, ये सर्कल बन जाना चाहिए दिमाग में, ये प्रोजेक्शन आ जाना चाहिए, ठीक है। तो साइन एक्स पॉजिटिव हो जाएगा, कॉस एक्स पॉजिटिव हो जाएगा। अब दूसरे क्वाड्रेंट में जाते हैं। दूसरा क्वाड्रेंट मतलब क्या कि पाई बाई 2 से लेके पाई तक, है ना। बॉल अगर यहाँ पर है तो पाई बाई 2, यहाँ पर जाएगा तो पाई हो जाएगा। तो एक्स जो है lying between pi by 2 to pi, तो सेकेंड क्वाड्रेंट। अब यहाँ पर देखो बॉल मान लो कि अगर हमारा यहाँ पर है, है ना, तो साइन एक्स का प्रोजेक्शन क्या होगा, साइन एक्स फिर से अगर पाई बाई 2 पर है तो 1 होगा, और फिर पाई पे जाते जाते वो 1 से 0 पहुँच जाएगा, है ना। तो बॉल अगर इस जोन में है तो साइन एक्स 1 से लेके 0 के बीच में होगा, ठीक है। तो साइन एक्स फिर से आपका पॉजिटिव हो जाएगा। अब कॉस एक्स क्या होगा, कॉस एक्स, कॉस ये पाई बाई 2 0 पे है, और अगर हम लोग पाई की ओर जा रहे हैं, है ना, तो फिर ये 0 से -1 की ओर जा रहे हैं। तो अगर इस जोन में हमारा बॉल है सेकेंड क्वाड्रेंट में, तो जो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन होगा, मतलब कि जो कॉस एक्स का वैल्यू होगा वो नेगेटिव होगा 0 से -1 के बीच में, तो कॉस एक्स जो है वो लेस देन 0 हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, बस आराम से बैठ के सोचिए, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग तीसरे क्वाड्रेंट में जाते हैं। तो तीसरा क्वाड्रेंट क्या हो गया कि बॉल यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, है ना, ये पाई से स्टार्ट होके फिर यहाँ तक 3 पाई बाई 2। सो सबसे पहले साइन एक्स के बारे में सोचो, बॉल यहाँ पर है मान लो, तो साइन एक्स क्या होगा, यहाँ पे 0 है ना, और फिर 0 पाई से जैसे ये 3 पाई बाई 2 को ओर जाएगा तो फिर साइन एक्स जो है वो आपका 0 से -1 की ओर जाएगा, है ना। तो अगर इस जोन में हमारा है ये बॉल क्वाड्रेंट 3 में है, है ना, तो फिर हमारा साइन एक्स क्या होगा, 0 से -1 के बीच में, तो sine x less than 0 हो जाएगा, ठीक है। और फिर अगर यहाँ पर आप हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन देखोगे तो -1 से शुरू हो रहा है कॉस एक्स और फिर वो 0 की ओर जाएगा, तो कॉस एक्स जो है वो भी नेगेटिव होगा यहाँ पर, है ना, तो कॉस एक्स भी लेस देन 0 है। फिर चौथा क्वाड्रेंट मतलब क्या कि 3 पाई बाई 2 से स्टार्ट हो गए 2 पाई तक, 3 पाई बाई 2 से लेके 2 पाई तक, है ना। साइन एक्स अगर देखोगे तो इधर का प्रोजेक्शन देखोगे तो फिर से ये 0 और -1 के बीच में लाई करेगा, है ना, -1 से शुरू होगा फिर ये 0 की ओर जाएगा, तो ये साइन एक्स फिर से लेस देन 0 हो जाएगा यहाँ पर। और कॉस एक्स अगर यहाँ पर देखोगे तो 0 से स्टार्ट होगा और वो 1 की ओर जाएगा, है ना, तो 0 से 1 के बीच में लाई करेगा, तो कॉस एक्स ग्रेटर देन 0 होगा। फिर से रटने का ज़रूरत नहीं है, बस ऐसे ही समझते रहिए। अब कोई भी एंगल आपको दे दिया जाए, है ना, तो वो आपको क्या करना है, आपको ये दिमाग में सोचना है कि वो किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा, है ना। आपको एक बार पता चल गया वो इस क्वाड्रेंट में है, तो बस अगर पहला क्वाड्रेंट में है तो फिर इसको, ये फिगर को आप दिमाग में फट से सोच लीजिए कि बॉल अगर यहाँ पर है तो साइन एक्स 0 से 1 के बीच में होगा, पॉजिटिव हो गया, कॉस एक्स भी 0 से 1 के बीच में होगा, पॉजिटिव हो गया, है ना। फिर अगर इस तरफ बॉल लाई कर रहा है तो sine x positive, cos x negative. अगर थर्ड क्वाड्रेंट में है तो cos x negative, sine x भी नेगेटिव, दोनों नेगेटिव। और यहाँ पर अगर बॉल है तो फिर sine x negative, cos x positive, ठीक है। तो बस यही सोचना है आपको।
अब यहाँ पर हम लोगों ने प्रिंसिपल एंगल सोचा है ना, 0 से लेके पाई बाई 2, इसमें आप 2 पाई जोड़ दो तो 2 पाई से लेके 2 पाई प्लस पाई बाई 2, मतलब 2 पाई से लेके 5 पाई बाई 2 के बीच में, तो बॉल यहीं पर रहेगा। सिमिलरली यहाँ पर आप जोड़ दो 5 पाई बाई 2 प्लस 3 पाई के बीच में, तो बॉल यहाँ पर होगा। मतलब समझ रहे हो, ये जो एंगल है अगर 2 पाई जोड़ते जाओगे सब में तब भी आपको सेम चीज़ रिपीट होते हुए मिलेगा, ठीक है। तो बॉल किस क्वाड्रेंट में है वो मैटर करता है। तो कोई भी एंगल दिया गया है, बस फिगर आउट कर लो किस क्वाड्रेंट में है और वहाँ से आपको वैल्यू पता चल जाएगा कि पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। और फिर उसके बाद बाकी जितने भी है, tan x है, ठीक है, तो tan x क्या हो जाएगा, sine x divided by cos x। तो अगर साइन एक्स कॉस एक्स दोनों का सेम साइन है, है ना, दोनों अगर पॉजिटिव है तो tan x भी पॉजिटिव होगा, दोनों नेगेटिव है तो भी tan x positive होगा, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है तो फिर tan x negative हो जाएगा, ठीक है। वो हम लोग बाद में देखेंगे, ठीक है। लेकिन बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, अच्छे से लॉजिकली इसको समझिए। अब और एक कॉन्सेप्ट देख लेते हैं जो कि कभी कभी काम आता है कि साइन ऑफ माइनस एक्स क्या होगा। मान लो कि आपको साइन ऑफ एक्स दिया गया है, ठीक है, और साइन ऑफ माइनस एक्स पूछा जा रहा है तो वो क्या होगा, या फिर कॉस ऑफ माइनस एक्स क्या होगा। तो वो बहुत सिंपल है। मान लो कि हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, कुछ एक्स रेडियन पे हम लोग जा रहे हैं, है ना, तो बॉल हमारा यहाँ पहुँच गया। अब माइनस एक्स का मतलब क्या है कि हम लोग सेम डिस्टेंस जा रहे हैं या फिर सेम लेंथ कवर कर रहे हैं लेकिन दूसरे डायरेक्शन में। पॉजिटिव है तो फिर वो एंटी क्लॉकवाइज हो गया, नेगेटिव है तो फिर वो क्लॉकवाइज हो गया, है ना। तो अगर एक्स में यहाँ तक बॉल पहुँचा है तो माइनस एक्स में वो उल्ट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ पे पहुँचेगा। तो अब देखते हैं साइन एक्स के साथ क्या हो रहा है। तो अगर यहाँ पर है बॉल, है ना, यहाँ पर है एक्स के साथ, तो साइन एक्स मान लो यहाँ पर कुछ है, ठीक है। अगर बॉल यहाँ पर पहुँच गया तो अब साइन एक्स आपका क्या हो जाएगा, ये माइनस ऑफ साइन एक्स हो जाएगा, है ना। ये जो प्रोजेक्शन है उसका मैग्नीट्यूड तो सेम होगा, मतलब ये जो जितना है वो सेम होगा, ठीक है, लेकिन बस यहाँ पर आपका पॉजिटिव था साइन एक्स, ये माइनस ऑफ साइन एक्स हो जाएगा। मान लो कि कुछ ले लो यहाँ पर 30 डिग्री ले लो, तो साइन ऑफ 30 डिग्री क्या होगा, 1/2, है ना। Sine of minus 30 degree ball यहाँ पर पहुँच जाएगा तो वो माइनस 1/2 हो जाएगा, ठीक है। तो साइन ऑफ माइनस एक्स जो होगा वो चेंज हो जाएगा, है ना। साइन एक्स जो है साइन एक्स है, साइन ऑफ माइनस एक्स जो है वो माइनस ऑफ साइन एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब कॉस एक्स के लिए क्या हो रहा है या फिर कॉस ऑफ माइनस एक्स के लिए क्या हो रहा है, तो अगर हम लोग देखते हैं एक्स के लिए यहाँ पर है बॉल, है ना, माइनस एक्स के लिए बॉल यहाँ पर है, तो कॉस एक्स के हम लोग क्या करेंगे, ऊपर से टॉर्च मारेंगे और नीचे प्रोजेक्शन देखेंगे। तो ये जो एक्स के लिए उसके लिए भी प्रोजेक्शन यहीं पे आएगा और ये जो माइनस एक्स है उसके लिए भी प्रोजेक्शन यहीं पे आएगा। तो क्या हो गया कि कॉस ऑफ माइनस एक्स जो है it is equal to cos x, ठीक है, तो ये बहुत जगह ये भी काम आता है, ठीक है, लेकिन कॉन्सेप्ट जो है बहुत ही सिंपल है। तो आज का लेक्चर छोटा ही रखते हैं, ठीक है। दो प्यारा सा हम लोगों ने कॉन्सेप्ट देख लिया कि किस क्वाड्रेंट में रहेगा तो साइन क्या होगा और साइन ऑफ माइनस एक्स या फिर कॉस ऑफ माइनस एक्स, और तो उसका कैसे हम लोग निकालते हैं, sine of minus x minus sine x, cos of minus x cos x. अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डोमेन और रेंज की ओर प्रस्थान करेंगे, ठीक है, कि साइन एक्स का डोमेन क्या होगा, साइन एक्स का रेंज क्या होगा, फिर उसके बाद cosec x, cot x, tan x जितना भी है, और सारा यही जो हम लोग का ग्राफ है या फिर जो भी सर्कल है और ये प्रोजेक्शंस है, इसी से सारा सब कुछ क्लियर होते जाएगा। तो अब नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग डोमेन, रेंज ये सब पढ़ेंगे और फिर उसके बाद ग्राफ कैसे प्लॉट करेंगे साइन एक्स का, कॉस एक्स का, वो सब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर से उस तरफ जाएंगे, ठीक है। तो मज़े करिए, आराम से लॉजिकली समझते रहिए, रटने का कुछ भी ज़रूरत नहीं है।